गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बेटा आज हम आपका लेसन थर्टीन के सह कुत्र गच्छति इस लेसन की रीडिंग करेंगे, ठीक है? तो ये जो लेसन है, ये अव्यय शब्दों का पर आधारित है, इसमें अव्यय शब्दों का परिचय एवं प्रयोग किया गया है। तो देखिए, जैसे हम जानते हैं कि जो शब्द सदा एक जैसे ही रहते हैं, उन्हें अव्यय शब्द कहते हैं। जैसे अपि, ये संस्कृत का शब्द है च, यदा, तदा, अत्र और तत्र, ये संस्कृत के अव्यय शब्द हैं, ठीक है ना? अपि का मतलब हिंदी में हो जाता है भी, चा का अर्थ हो जाता है और, यदा का होता होता है जब, तदा का तब, अत्र का यहाँ, तत्र का वहाँ आदि, ठीक है ना? अव्यय शब्द हम हिंदी में ही पढ़ते हैं और हमने पढ़ा है ना कि चाहे कोई भी लिंग हो, कारक हो, तो जो ये अव्यय शब्द होते हैं इनका रूप कभी भी परिवर्तित नहीं होता है, ठीक है? तो चलिए सबसे पहले है सुहास है कुत्र गच्छति, ठीक है? सुहास कहाँ जाता है? तो यहाँ पर कौन सा अव्यय शब्द आ गया? कुत्र, ठीक है? सह प्रातः विद्यालयं गच्छति, वह सुबह विद्यालय जाता है। सा अपराह्णे आगच्छति, वह दोपहर में आता है, राइट। अगला हो गया अत्र उद्यानम अस्ति, तो यहाँ पर अत्र जो है अव्यय शब्द आ गया कि यहाँ उपवन यानी बगीचा है। अत्र जना भ्रमन्ति, यहाँ लोग घूमते हैं। सुहास है अपि भ्रमन्ति, अपि भी क्या है आपका अव्यय शब्द है, तो सुहास भी यहाँ घूमता है। अगला हो गया आपका शशक है कथम धावती, तो खरगोश कैसे दौड़ता है, कथम, ठीक है, ये अव्यय शब्द हो गया कैसे, तो सा शीघ्रम धावती, वह तेज दौड़ता है। अगला आ गया कच्छपह तू मंदम चलती, तू माने तो, तो भी आपका अव्यय शब्द हो गया, तो लिखा है कच्छपह तू मंदम चलती, कछुआ तो धीरे चलता है। आगे है आपका अध शनिवार है अस्ति, आज शनिवार है, ठीक है ना। अध मम जन्मदिनम अस्ति, आज मेरा जन्मदिन है। श्वः रविवारे अस्ति, इस मीन्स हो जाएगा आने वाला कल, और कल रविवार है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी में आपका संस्कृत के अव्यय शब्दों का प्रयोग किया गया है। तो ये जो लेसन है ये आपका अव्यय शब्दों पर आधारित है। इसकी रीडिंग आप लोग एक बार खुद करेंगे तो आपको ईजिली और समझ में आ जाएगा। Thank you.